फ्रेंड्स, तो दोस्तों आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ घर पर facial करने का सबसे आसान तरीका। मैंने आज जो किट ली है facial के लिए वो है Nature's Essence golden glow facial kit, जिसके अंदर आपको चार सिंपल स्टेप्स मिलते हैं जिससे आप घर बैठे facial कर सकते हैं बिना किसी पार्लर के खर्चे के। पार्लर में अगर आप जाते हैं तो आपका बहुत ज़्यादा खर्चा हो जाता है सिंपल facial के लिए। तो इस किट से आप घर में ही बैठकर तीन बार facial कर सकते हैं और इसका प्राइस सिर्फ आपको टू सिक्सटी रुपीज़ पे करना है। ये बहुत ही AFFORDABLE है। अगर आप पार्लर में जाते हैं तो five hundred to one thousand facial एक facial के ले लेते हैं और ये आपको टू सिक्सटी में तीन facial देता है, तो इससे अच्छी डील कोई और हो ही नहीं सकती। तो इसके अंदर आपको एक फ्री प्रोडक्ट भी मिलता है जो है de tan wipe off mask, जो कि एब्सोल्युटली इसके साथ फ्री दिया गया है। ये आपकी जो स्किन पे टैनिंग है, इसके अंदर आपको पांच चीज़ें मिलती हैं बेसिकली। ये है de tan therapy wipe off mask, ये आपकी स्किन की जितनी भी आपकी टैनिंग है, आपको सन डैमेज हुआ है उसको ख़त्म कर देता है। ये pre-facial स्टेप है, एडिशनल इसमें ऐड किया गया है। इसे आपको facial से पहले अप्लाई करना होता है और ये सारी ट्यूब्स हैं जो कि इससे आसानी से हम यूज़ भी कर पाएंगे और दोबारा से स्टोर कर पाएंगे। ये टोटल फोर स्टेप्स हैं और एक डी टैन थेरेपी इसमें आपको एडिशनल मिलती है। तो ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। Nature's Essence की तरफ से मैंने काफ़ी सारे इसके रिव्यूज़ देखे हैं। सो आज मैं आपको दिखाऊंगी कि पूरा स्टेप बाय स्टेप facial कैसे करते हैं अपने ऊपर करके facial को। Facial करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं ले रही हूँ Nature's Essence की गोल्डन ग्लो facial kit. इसमें और भी वेरिएंट्स आते हैं जो कि मैं आपको video के एंड में दिखाऊंगी। तो सबसे पहले मैं यूज़ कर रही हूँ ये de tan wipe off mask, जो कि इसके इसमें मुझे रिसीव हुआ है बिल्कुल फ्री एडिशनल facial स्टेप्स के साथ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इसको ओपन करना है एंड then इसकी जो पैकेजिंग सील लगी हुई है इसको हटाना है। सारी ट्यूब्स के ऊपर ये सील लगी हुई है तो उसको आप हटा के एंड then use कर सकते हैं। इससे आपको इसकी क्वालिटी का पता चल जाएगा। आपको या तो डायरेक्टली इसे अपने फेस पे अप्लाई कर लेना है या फिर आप थोड़ा सा नॉर्मल पानी भी ले सकते हैं, हल्का गुनगुना पानी ले सकते हैं इसे अच्छे से अपने फेस पे स्प्रेड करने के लिए, जिससे कि अच्छे से आपके फेस पे अप्लाई हो जाए। क्योंकि इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी हार्ड होती है, मतलब थोड़ा क्रीमी टेक्सचर होता है, तो ये आसानी से आपके फेस पे अप्लाई हो जाएगा। आपके इसमें कोई ग्रैन्यूल्स नहीं होते, जैसा कि हम होममेड facial में जो ग्रैन्यूल्स पाए जाते हैं, मतलब थोड़ा मोटे-मोटे उसके अंदर पार्टिकल्स होते हैं, लेकिन इसमें बिल्कुल भी नहीं है। क्रीम बेस्ड है और बहुत ही अच्छी फ्रेगरेंस है, बिल्कुल हार्श फ्रेगरेंस नहीं है इसकी। और ये ऑल स्किन टाइप्स के लिए है, कि आपकी स्किन टाइप कैसी भी हो, नॉर्मल हो, कॉम्बिनेशन स्किन हो या फिर ऑयली स्किन टाइप हो, तो आप इस facial kit को यूज़ कर सकते हैं। इससे आपको कोई भी हार्म नहीं होगा आपकी स्किन को। अगर फिर भी होता है देन आप एक बार पैच टेस्ट कर सकते हैं। It is up to you, ये आपकी चॉइस है, आपको जैसे भी करना है, या फिर आप किसी से सजेशन ले सकते हैं इसकी वेबसाइट पे जाके।
सारे फीचर्स देख सकते हैं। इसको आपको पंद्रह मिनट के लिए रखना है। उसके बाद नॉर्मल पानी से इसको रब करते हुए हल अपने हाथों को गीला करके पानी से और इसे रब करते हुए अपने चेहरे को ऐसे मसाज देनी है दो मिनट तक और उसके बाद अपने फेस को वॉश कर लेना है। सेकंड स्टेप आता है क्लेंजिंग। सबसे पहले facial में आता है क्लेंजिंग। पहला स्टेप होता है आपको रिक्वायर्ड अमाउंट ले लेना है जितना आपके फेस के लिए ज़रूरी है और इसकी स्मेल जो बहुत अच्छी है और आपको इसे अपने पूरे फेस पे अप्लाई करना है, अपनी अंडर आइज़ को छोड़कर अपने पूरे फेस पे मसाज करनी है और आपको हल्का सा अपने फेस को गीला कर लेना है या फिर अपने हाथों पर थोड़ा सा पानी लेना है और इसी मूवमेंट में सर्कुलर मोशन में अपवर्ड डायरेक्शन में ऊपर की तरफ अपने फेस पे मसाज देनी है, जिससे आपके फेस का ब्लड फ्लो जो है वो बढ़ जाएगा और आपकी स्किन जो है ग्लो करने लगेगी। तो सबसे पहले इसको फिनिश करके आपको कुछ तीन से चार मिनट मसाज देना है, देन वॉश कर लेना है। नेक्स्ट स्टेप आता है एक्सफोलिएटिंग स्क्रब, यानी स्क्रब जो है हमारे फेस के जितनी भी डेड स्किन होती है, जितनी भी डेड स्किन सेल्स होते हैं, वाइट हेड्स होते हैं, ब्लैक हेड्स होते हैं, उन सभी को निकाल देता है और उससे हमारी स्किन जो बहुत क्लियर लगने लगती है। इसे हम अपने फेस पे बहुत ही जेंटली मसाज करना है, थोड़ा सा अपने हाथों पे पानी ले लेना है। अगर ये थोड़ा स्टिकी हो जाता है तो आपको थोड़ा सा पानी लेकर इसे दोबारा से दो से तीन मिनट के लिए अपनी स्किन पे मसाज करना है और बहुत ही हल्के हाथों से करना है। ज़्यादा हार्श करेंगे तो आपकी स्किन डैमेज हो जाएगी, आपको पिंपल्स होने लगेंगे या फिर ब्रेकआउट्स आपको दिखने लगेंगे। तो आपको जैसे मैं मूवमेंट्स कर रही हूँ इसमें आपको बहुत ही जेंटली अपनी पूरी स्किन को रिलैक्स होते हुए, बिल्कुल भी जल्दबाजी ना करें, बहुत ही आराम से आपको facial करना होता है जिससे आपकी स्किन जो है रिलैक्स हो सकती है और उसका बेनिफिट आपको तभी मिलेगा जब इसको आप बिल्कुल रिलैक्स होके बिल्कुल आराम आराम से करेंगे। facial करने में आपको 45 से 45 मिनट से 60 मिनट्स लग सकते हैं, तो बिल्कुल भी घबराएं नहीं, बहुत आराम से बैठ जाएं और अच्छे से आपको स्क्रब करना है। थोड़ा-थोड़ा पानी लेते रहें बीच-बीच में, दो से तीन मिनट तक आपको अच्छे से अपनी जितनी भी टी ए टी जोन में है वहाँ पर आपको ज़्यादा फोकस करना है, अपनी नोज़ के ऊपर, अपने जो लिप्स के ऊपर और नीचे, और आपको इस तरह से जिससे मैं कर रही हूँ वैसे जेंटली मसाज देनी है अपने पूरे फेस पर। अगर आप सही facial स्टेप्स फॉलो करते हैं तो ये आपके ग्लो को और ज़्यादा एनहेंस करता है। अगर आप सही facial स्टेप्स नहीं करेंगे देन आपकी जो डेड स्किन्स हैं और आपकी जितनी भी डिफॉर्मिटीज़ हैं आपकी स्किन में वो सही से साफ़ नहीं होंगी। तो स्क्रब करने के बाद आपको दो से तीन मिनट करना है, देन वॉश कर लेना है। थर्ड स्टेप आता है, स्टेप में आपको मिल जाता है गोल्ड पॉलिशिंग जेल, जिसके अंदर छोटे-छोटे गोल्ड के ग्रैन्यूल्स हैं। जब मैंने इसे ओपन किया तो इसकी फ्रेगरेंस तो है ही अच्छी, लेकिन इसके अंदर छोटे-छोटे गोल्ड के ग्रैन्यूल्स आपको देखने को मिलेंगे। जैसा कि आप अभी देख रहे होंगे इसके अंदर थोड़े छोटे-छोटे गोल्ड के पार्टिकल्स हैं, थोड़े डस्ट पार्टिकल्स हैं, जिससे कि जो कि आपकी स्किन में मर्ज हो जाएंगे और आपकी स्किन को ग्लोइंग बना देंगे। तो इस जेल को आपको अपने पूरे फेस पे डॉटेड मोशंस में आप अप्लाई कर लेना है, डॉट डॉट करके पूरे फेस पे। और इसके बाद इसको आपको अपनी स्किन में अच्छे से मसाज करनी है दो से तीन मिनट के लिए।
आपके ऊपर है, जब ये अच्छे से तब तक इसको मसाज देनी है जब तक ये आपकी स्किन में पूरी तरह से अब्जॉर्ब ना हो जाए। जैसे ही अब्जॉर्ब हो जाएगा, वो थोड़ा स्टिकर इसका मेरे फेस पे लग गया, तो जैसे ही अब्जॉर्ब हो जाएगा एंड then आप नेक्स्ट स्टेप की ओर बढ़ सकते हैं। आपको सेम स्टेप्स पूरे प्रोसेस में, पूरे facial प्रोसेस में आपको कंटिन्यू करने हैं, कोई भी अलग से स्टेप नहीं करना है, वही स्टेप्स आपको करने हैं और अपनी स्किन को रिलैक्स फील करवाना है। बहुत ही आराम से आपको करना है। जैसा आपको ये facial पॉइंट्स में जो प्रेस कर रही हूँ यहाँ पर आपको ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि ये हमारे कुछ प्रेशर पॉइंट्स होते हैं जिससे हमारी जो माइंड है वो रिलैक्स होता है और हमारा स्ट्रेस जो है वो भी कम हो जाता है। facial जो हमारे लिए बहुत अच्छा होता है जिससे हमारी स्किन रिलैक्स होती है, ग्लोइंग बनती है और हमारा स्ट्रेस भी बहुत ज़्यादा कम होता है। तो आपको दो से तीन हफ्तों में एक बार facial ज़रूर करना चाहिए। नेक्स्ट स्टेप आता है फेस मास्क। तो गाइज़ जब हम facial करते हैं तो हमारे जितनी भी गंदगी है चेहरे की वो निकल जाती है, और वो तब निकलती है जब हमारे चेहरे के पोर्स जो है वो ओपन हो जाते हैं। तो उन पोर्स को जब हमारा facial फिनिश हो जाता है, उन पोर्स को बंद करने के लिए हमें हमेशा फेस पैक ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। फेस पैक को हम किसी भी कीमत पर स्किप नहीं कर सकते, अदरवाइज़ हमारे जो पोर्स हैं वो ओपन रह जाएंगे और जब भी हम इसके ऊपर कोई प्रोडक्ट लगाएंगे या फिर हम अपनी बाहर कहीं जाएंगे facial करने के बाद, तो जितने भी जर्म्स और बैक्टीरिया है वो हमारे स्किन में एंटर कर जाएंगे। तो आपको इसे दस मिनट रखना है, देन वॉश कर लेना है। तो गाइज़ आप देख सकते हैं मेरी स्किन जो है कितनी ज़्यादा हेल्दी, ब्राइट और ग्लोइंग लग रही है। मेरी स्किन की जितनी भी प्रॉब्लम्स थी, अनइवन स्किन टोन थी और जितने भी ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स और जितनी भी डिफॉर्मिटीज़ आपको दिख रही थी वीडियो के स्टार्टिंग में, वो सारी अब ख़त्म हो चुकी हैं। मैंने अपने फेस पे कुछ भी अप्लाई नहीं किया है क्योंकि facial के 24 आवर्स के बीच में आपको अपने फेस पे कुछ भी अप्लाई नहीं करना होता। तो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस जो रहा इस facial kit को यूज़ करके वो बहुत ही अच्छा रहा। इसने मेरी स्किन को बहुत ज़्यादा रेडिएंट और ग्लोइंग बना दिया है और इनफैक्ट ये टच करने में बहुत ज़्यादा सॉफ्ट लग रही है, बहुत ज़्यादा क्लीन मुझे फील हो रहा है। तो गाइज़ अगर आपको भी ऐसा क्लीन और ग्लोइंग फेस चाहिए तो आप भी इस किट को परचेज़ कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके कुछ वेरिएंट्स भी मैंने बताए थे। इसके अंदर आपको मिल जाती है gentle fruit facial kit, papaya facial kit, whitening pearl और इसके अंदर डायमंड facial kit भी आपको मिल जाती है। टोटल इसके फाइव वेरिएंट्स हैं, जो भी आपको सूटेबल लगे वो आप परचेज़ कर सकते हैं। ये अमेज़ॉन, नायका और पर्पल तीनों वेबसाइट्स पे अवेलेबल है। अगर आपको परचेज़ करना है तो मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, वहाँ जाके आप क्लिक करके इस प्रोडक्ट को परचेज़ कर सकते हैं। तो गाइज़ अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो और ये facial kit का रिव्यू और ये facial पसंद आया हो तो गाइज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना।